Hello friends, welcome to Ranjan institute. मेरा नाम राजू Ranjan है और ये GATE Process Calculation का कोर्स चल रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। और लास्ट lecture में हमने 1993 तक के क्वेश्चन सॉल्व किए थे। ये एक्सरसाइज का lecture है और इस एक्सरसाइज में हम GATE 1992 से लेके GATE 1990 तक के जितने Process Calculation के क्वेश्चन आए हैं उसको हम सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है ना। तो 1992 का फर्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ स्क्रीन पे है। तो it is desire to make 100 KG of solution containing 40% salt by mixing solution A containing 20% of salt, solution A containing 20%। ठीक है, इसमें क्या कह रहा है बेसिकली फ्रेंड्स कि एक यहाँ पे ये मिक्स, मिक्सर आप अज्यूम कर लीजिए और इसमें solution A और solution B को मिक्स किया जा रहा है। ए में सॉल्ट जो है 25% है और बी में सॉल्ट है 50% और मिक्स्ड स्ट्रीम जो है 100 केजी solution फॉर्म करती है और इसमें जो परसेंटेज है वो 40% है। तो ये solution A को पूछ रहा है कि कितना अमाउंट रिक्वायर्ड होगा 100 मोल 40% solution को फॉर्म करने के लिए। मोल नहीं है, इधर केजी है, सारा जितना भी कंपोजिशन केजी के लिए है। तो सबसे पहले हम ओवरऑल बैलेंस करेंगे। ओवरऑल बैलेंस, तो ओवरऑल बैलेंस करेंगे तो molar flow rate of A plus molar flow rate of B is equal to 100। उसके बाद हम सॉल्ट बैलेंस करेंगे, ठीक है। सॉल्ट बैलेंस करेंगे तो 25 by 100 into A plus 50 by 100 into B is equal to 40 by 100 into 100, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो यहाँ पे दो इक्वेशन और दो अननोन हमें मिल गया और इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो ए आपका आ जाएगा 40 केजी और बी आपका आ जाएगा 60 केजी फ्रेंड्स। तो हमें ए पूछ रहा था तो ये 40 केजी आपका solution.
1.2 gram atom of carbon and 1.5 gram mole of oxygen are reacted to give 1 gram mole of carbon dioxide. The limiting reactant is and the percentage excess of reactant supplied. तो सबसे पहले केमिकल रिएक्शन लिखेंगे तो C plus O two gives C O two, है ना फ्रेंड्स। अब ये जो ग्राम एटम या ग्राम मोल फ्रेंड्स, यही नंबर ऑफ मोल्स होता है नॉर्मल हमारे। इसको नंबर ऑफ मोल्स को कई बार ग्राम मोल्स भी लिखा जाता है या कई बार ग्राम एटम्स भी हम लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम इनिशियली 1.2, 1.5 यहाँ पे लिखते हैं। तो अब देखिए लिमिटिंग रिएक्टेंट के लिए मैंने बताया था कि आप इसको जितने भी इनिशियली दिए हुए हैं उसको हम स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से डिवाइड कर देंगे। तो उसके बाद देखेंगे जो भी क्वांटिटी हमें आती है उसमें मिनिमम कौन है। तो देखिए 1.2 बाई 1 इज लेस देन 1.5, इसका मतलब कार्बन हमारा लिमिटिंग रिएक्टेंट हो जाएगा। ठीक है, कार्बन हमारा लिमिटिंग रिएक्टेंट हो जाएगा, ऑक्सीजन हमारा एक्सेस में रहेगा। ठीक है, तो अब परसेंटेज एक्सेस भी यहाँ पे पूछ रहा है। परसेंटेज एक्सेस कितना होता है, supplied minus required upon required into 100। तो सप्लाई कितना किया गया है फ्रेंड, 1.5 और ऑक्सीजन 1.2 मोल। देखिए स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट 1 है अपॉन 1.2 इंटू 100, तो यहाँ से 25% हमारा ये सॉल्यूशन आ जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए concentration of SO2 in flue gases from boiler was point point two K G per metre square at NTP. Determine the concentration of SO2 in part per million by volume at NTP. Assume that gases are perfect. अच्छा, तो इसमें क्या है फ्रेंड्स कि जो फ्लू गैसेस हैं उसमें ये कंपोजिशन आप SO2 का फाइंड करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम एक बेसिस ले लेते हैं। बेसिस क्या लेते हैं, ten to the power six metre cube flue gas, ठीक है। और इसमें जो एस ओ टू का वॉल्यूम है वो हम निकाल लेंगे तो हमें पार्ट्स पर मिलियन पता चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, वन मीटर क्यूब में पॉइंट टू के जी है, तो S O two in flue gas कितना हो जाएगा, point two into ten to the power six. Mole में कन्वर्ट कर लेते हैं तो एस ओ टू का मॉलिक्यूलर वेट कितना है, सिक्सटी फोर, तो point two by sixty four into ten to the power six kilo moles में आ गया है ना। अब इतने किलो मोल एस ओ टू का हम वॉल्यूम निकालेंगे किससे, परफेक्ट गैस यहाँ पे एज्यूम करना हो तो P V is equal to N R T. तो एन टी पी पे टेम्परेचर हम कितना, ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड और प्रेशर वन ए टी एम लेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे वॉल्यूम हो जाएगा N R T by V, तो एन हमारे यहाँ पे दिया है point two upon sixty four into ten to the power six into ten to the power three, ये हमारा मोल्स आ गया, नंबर ऑफ मोल्स। आर आपका आ गया eight point three one four, temperature two ninety three, ठीक है, ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड का कितना हो जाएगा नाइन्टी थ्री, और यहाँ पी रहेगा, और N T one A T M pressure one into ten to the power five, one point zero one actually, ठीक है। तो ये हमारा आ गया वॉल्यूम, तो ये आ गया आपका सेवन।
cube. ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख लीजिए कि ten to the power six total volume है और एस ओ टू वॉल्यूम कितना है, सेवेंटी थाउजेंड मीटर क्यूब। तो पार्ट्स पर मिलियन का डेफिनेशन क्या है कि ten to the power six में कितना अमाउंट है, कितना यूनिट अमाउंट है, ten to the power six units में टोटल यूनिट्स कितना किसी कंपोनेंट का है, तो पीपीएम कितना आ जाएगा सिंपली सेवेंटी थाउजेंड। अब इसको हमने वॉल्यूम, वॉल्यूम अज्यूम करके सब कुछ किया है। देखिए वॉल्यूम टोटल गैस का और वॉल्यूम ऑफ एसओ टू गैस का निकाल। आप चाहें तो मोलर कैलकुलेशन भी कर सकते हैं, जैसे भी आपको आसान पड़े आप वैसे इसको सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the analysis of gas entering the secondary converter in contact sulphuric acid plant is four percent S O two, thirteen percent O two, eighty three percent N two by volume. In the converter, S O two is oxidized to S O three. The gases leaving the converter contains point four five percent S O two on S O three free basis. Calculate the percentage conversion of S O two. तो इसको हम सॉल्व करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे बेसिस ले लेते हैं। तो बेसिस हम लेंगे हंड्रेड मोल एंटर्स कन्वर्टर। ठीक है, तब यहाँ पे एक कन्वर्टर दिया गया है। अब देखिए यहाँ पे फोर, अगर हंड्रेड ले लिया तो जो परसेंट हमारा दिया गया है उस परसेंट के बेसिस पे फोर मोल एस ओ टू हो जाएगा, थर्टीन ओ टू हो जाएगा हमारा, एंड एट्टी थ्री एन टू हो जाएगा। ठीक है, आउटलेट पे कौन कौन सी गैसेज आएंगी, जो अनरिएक्टेड एस ओ टू और जो कन्वर्टेड एस ओ थ्री होगा और ऑक्सीजन और एन टू। ठीक है फ्रेंड्स, ये हमारा कन्वर्टर है। चलिए अब क्या है फ्रेंड्स कि हम केमिकल रिएक्शन लिख लेते हैं। तो जो सल्फर डाइऑक्साइड के ऑक्सीडेशन का रिएक्शन का सबसे पहले हम इधर लिखते हैं, क्या है, S O two plus half O two gives S O three, यही रिएक्शन होगा इधर। तो जो फ्रैक्शनल कन्वर्जन है, मान लीजिए वो x है, fractional conversion of SO2 is x। तो इनिशियली यहाँ पे फोर मोल SO2 प्रेजेंट है, देखिए फोर SO2 और थर्टीन ऑक्सीजन, फोर एक्स हो जाएगा ना, फ्रैक्शनल कन्वर्जन इसका x है तो। और ये कितना देखिए हाफ मोल इसका कन्वर्ट होगा ऑक्सीजन का, तो हो जाएगा thirteen minus x by two into four, ये ऑक्सीजन रिमेन में हो जाएगा। और एस ओ थ्री कितना बन जाएगा, फोर एक्स। तो अब ये जितना भी हमारा ये आउटलेट पे गैसें जा रहे हैं उसको अब हम लिखेंगे। तो देखिए एस ओ टू कितना है, four minus four x, S O three कितना है, फोर एक्स फॉर्म हुआ है। उसके बाद ऑक्सीजन थर्टीन माइनस टू एक्स, और नाइट्रोजन कितना है, नाइट्रोजन तो रिएक्शन में पार्ट ले नहीं रहा, तो एटी थ्री इंटर किया तो एटी थ्री आउटलेट पे बाहर चला जाएगा। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये आपका आउटलेट पे हमारा आ गया। अब गिवन जो कंडीशन है उसको आप ध्यान से देखिए, ये रहा यहाँ पे दिया है आउटलेट पे जो एस ओ टू है वो पॉइंट फोर परसेंट है on S O three free basis. तो S O three free basis पे हमें कंपोजिशन निकालना है, तो इसको हमें नेगलेक्ट करना पड़ेगा, इसको हम नेगलेक्ट कर देंगे एस ओ थ्री को। तो अब इसका परसेंटेज हम निकालेंगे किसका, एस ओ टू का। तो percentage S O two on S O three free basis, four minus four x plus thirteen minus two x plus eighty three into hundred is equal to पॉइंट फोर फाइव। अब देखिए यहाँ पे सिर्फ x अननोन है तो x हमारा यहाँ से बहुत आसानी से हम फाइंड कर सकते हैं कितना होगा, पॉइंट एट नाइन थ्री फाइव। तो जो परसेंटेज कन्वर्जन है वो कितना आ गया फ्रेंड्स, वो आपका आ गया eighty nine point three five percent, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये बहुत ही आसान क्वेश्चन था। अब हम फिफ्थ क्वेश्चन पे मूव करेंगे। ये थोड़ा डिटेल्ड क्वेश्चन है friends. Dry methane is burned with dry air both at 25 degree centigrade. Initially the flame temperature is 1300 degree centigrade. If the complete combustion is assumed, how much excess air is being used? The reaction is, the standard heat of reaction is this much and CH4 reacted, mean molar specific heat of gases between 25 to 30 1300 degree centigrade are given. ये जो एवरेज स्पेसिफिक हीट्स हैं ये भी इस टाइप का हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए हम इसको जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे। होगा क्या फ्रेंड्स कि यहाँ पे एक कम्बस्टर है, ठीक है ना, और इसमें गैसेस एंटर करेंगी और जब गैसेस एंटर करेंगे तो यहाँ पर रिएक्शन होगा। और ये देखिए हीट ऑफ रिएक्शन निगेटिव में है, मतलब एक्सोथर्मिक रिएक्शन है तो हीट प्रोड्यूस होगी, और हीट प्रोड्यूस होगी तो जो रिएक्शन मिक्सचर है उसका टेम्परेचर राइज करेगा, ठीक है। तो परसेंटेज एक्सेस एयर हमें निकालना है। तो जो इनलेट पे हम सबसे पहले बेसिस ले लेंगे। बेसिस क्या लेंगे, वन मोल सी एच फोर यहाँ पे इंटर करेगा, और इधर पे हम रिएक्शन लिख लेते हैं। रिएक्शन किस तरीके का है, C H four plus two O two gives C O two plus two H two O.
तो one mole C H four है और आप अज्यूम करिए कि यहाँ पे एक्स मोल ऑक्सीजन प्रेजेंट था। अब देखिए क्वेश्चन में हमें पूछ रहा था कि find percentage excess air used, इसीलिए हमने इसको वेरिएबल के फॉर्म में लिया हुआ है, ठीक है ना। तो और क्वेश्चन में ये भी दिया था कि जो मीथेन है वो कम्प्लीटली बर्न हो जाएगा, तो ये जब रिएक्शन कंप्लीट होगा तो मीथेन जीरो हो जाएगा और ऑक्सीजन कितना हो जाएगा इधर एक्स माइनस टू। इधर इनलेट पे जो भी चीज़ें हैं वो हम लिखते हैं, तो इनलेट पे हो गया वन सी एच फोर और एक्स ओ टू, तो नाइट्रोजन कितना हो जाएगा इधर point seven nine into X by point two one N two, ठीक है। और आउटलेट पे हम देखेंगे तो क्या है, C O two H two O O two N two, ठीक है, यही चार गैसेज हैं। तो सी ओ टू कितना होगा यहाँ पे one mole, H two O two mole, oxygen X minus two mole और नाइट्रोजन सिमिलर जो ये नाइट्रोजन है वही नाइट्रोजन ये आउटलेट पे आ जाएगा point seven nine X upon point two one, ठीक है ना फ्रेंड्स। अब स्टोइकोमेट्रिक वाली कैलकुलेशन तो हमारी हो गई। अब जो हीट बैलेंस वाला पार्ट है वो हम देखेंगे फ्रेंड्स। देखिए क्या होता है, 25 डिग्री पे हमारा रिएक्टेंट रहेगा और वो रिएक्शन में पार्ट लेगा। रिएक्शन कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे हीट जनरेट होगी और ये टेम्परेचर राइज करके 25 से जो रिएक्शन मिक्सचर है वो थर्टीन डबल जीरो। कौन जिम्मेदार है, यहाँ पे जो हीट प्रोड्यूस हो रही है डेल्टा एच की वजह से, ठीक है ना।
तो यहाँ पे अब लिखना शुरू करिए कि हीट प्रोड्यूस अगर वन मोल, देखिए यहाँ पे दिया गया है ना कि heat produce per mole of C H four, तो वन मोल हमने बेसिस लिया है तो टोटल हीट प्रोड्यूस कितना हो जाएगा, हीट प्रोड्यूस्ड कितना हो जाएगा, eight point zero two eight into ten to the power five, ठीक है ना, इतना हीट हमारा प्रोड्यूस होता है। और यही हीट फ्रेंड्स यूटिलाइज हो जाएगा किसमें, इस रिएक्शन मिक्सचर के टेम्परेचर को 25 से, अ, 1300 करने में। तो M C P delta T, तो Q इज इक्वल टू ये वाला फॉर्मूला हमें यूज करना है। तो Q हमारे पास कितना है, eight point zero two eight into ten to the power five. अब देखिए M C P delta T ये तो केवल एक कंपोनेंट के लिए होता है ना, और इसमें कितने सारे कंपोनेंट हैं, ये सारे कंपोनेंट दिए हुए हैं, ठीक है। तो सारे के लिए एम डेल्टा टी तो सबके लिए सेम है, तो सबसे पहले डेल्टा टी ही हम लिख लेते हैं, कितना हो जाएगा थर्टीन हंड्रेड माइनस ट्वेंटी फाइव, ठीक है। और एम सी पी सब fifty one point eight eight इसका सी पी दिया हुआ है, देखिए ऐसे ही सबका सी पी हमें इधर दिया हुआ है। तो ये सी ओ टू का हमारा हो गया। उसके बाद एच टू ओ का two into forty point four five plus oxygen के लिए हम लिखेंगे, ऑक्सीजन कितना है x minus two into oxygen का जो, अ, सी पी है वो thirty four point one plus nitrogen यहाँ पे कितना हो जाएगा, जब ये कैलकुलेशन करेंगे तो ये हो जाएगा three point seven six one nine x, तो three point seven six one nine x.
इंटू नाइट्रोजन का कितना दिया हुआ है, thirty two point two one, thirty two point two one. तो इस तरीके से देखिए ये पूरे इक्वेशन में सिर्फ क्या अननोन है, एक्स अननोन है ना। तो इसको जब सॉल्व करेंगे आप तो एक्स आपका मिलेगा three point six four one mole, ठीक है। अब देखिए परसेंटेज एक्सेस ऑक्सीजन आप निकाल लीजिए, परसेंटेज एक्सेस ऑक्सीजन है। अब देखिए one mole C H four है तो one mole C H four के लिए टू मोल ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट है, तो रिक्वायर्ड होगा two by two into hundred, तो ये हमारा आ जाएगा eighty two point zero six four percent, इतना परसेंट एक्सेस आएगा। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स, इतना ही आया है। और क्वेश्चन में पूछा था परसेंटेज एक्सेस एयर फ्रेंड्स, ठीक है, तो परसेंटेज एक्सेस एयर और परसेंटेज एक्सेस ऑक्सीजन इक्वल होगा, तो ये हो जाएगा eighty two point zero six four same, ठीक है, यही हमारा आंसर है। तो इस तरीके से एनर्जी बैलेंस का जब भी क्वेश्चन रहेगा तो उसमें आपको यही चीज़ ध्यान देनी है कि जो भी हीट प्रोड्यूस हो गया एक्सोथर्मिक रिएक्शन में वही यूटिलाइज होगा रिएक्शन मिक्सचर के टेम्परेचर को इंक्रीज करने में फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 1991 का फर्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये भी बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। A wet paper pulp contain 75% water after 100 kg of water is removed in a dryer. यहाँ पे एक ड्रायर यूनिट ले लेते हैं, सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट वाटर है इधर और हंड्रेड के जी वाटर रिमूव कर दिया गया, ठीक है। It is found that now pulp containing thirty percent water.
ठीक है ना। तो अज्यूम करिए कि जो ओरिजिनल पंप पल्प है वो एक्स के जी यहाँ पे था, ठीक है। तो जो सॉलिड होगा इसमें कितना हो जाएगा, 75% तो वाटर है, तो point seven five X H two O रहेगा इसमें and point two five X आपका सॉलिड रहेगा। अब देखिए वाटर इधर से रिमूव किया गया है तो सारा का सारा सॉलिड किसमें आ जाएगा, इधर आ जाएगा, कितना, point two five X solid, ठीक है। और वाटर इधर कितना आएगा, point seven five X water था, हंड्रेड इधर से रिमूव हो गया, तो point seven five X minus hundred ये आपका एच टू ओ इधर आउटलेट पे आ जाएगा। अब ये दोनों सॉलिड और एच टू ओ हमें पता चल गया और कंपोजिशन यहाँ पे थर्टी परसेंट दिया है, तो सेम कैलकुले सेम हम यहाँ पे twenty five X upon point seven five X minus hundred into hundred is equal to, अच्छा यहाँ plus point two five X भी होगा ना, is equal to point three या थर्टी परसेंट है, डायरेक्ट थर्टी लिखिए। तो यहाँ से आपका एक्स आ गया one fifty five point five five K G पता चल गया friends. H two S is produced from the reaction, ये रिएक्शन है, इससे एच टू एस हमें प्रोड्यूस होगा। One twenty K G of F E S reacts with one fifty K G of H C L and point five K G mole of H two S has been produced, ठीक है। The degree of completion of reaction in limiting reactant is, limiting reactant के टर्म में डिग्री ऑफ कंप्लीशन निकालना है। सिंपली पूछ रहा है कि लिमिटिंग रिएक्टेंट का परसेंटेज कन्वर्जन कितना है friends, and the limiting reactant is, और ये भी बताना है कि लिमिटिंग रिएक्टेंट आखिर है कौन। तो रिएक्शन सबसे पहले लिखिए, F E S plus two H C L gives F E C L two plus H two S. ये बैलेंस्ड रिएक्शन है फ्रेंड्स। तो जो एफ ई एस है वो बोल रहा है वन ट्वेंटी के जी और एच सी एल है वन फिफ्टी के जी। सबसे पहला काम हमें जब भी केमिकल रिएक्शन को डील करना है तो के जी को मोल में कन्वर्ट करना पड़ता है। तो one twenty by eighty eight इसका मॉलिक्यूलर वेट एफ ई एस का एट्टी एट है, आप कैलकुलेट करके देख लेना। उसके बाद ये one fifty by thirty six point five ये सब किलो मोल में आ जाएगा, किलो मोल, ठीक है। तो ये आ गया वन। जो यहाँ पे ये पूछ रहा है कि लिमिटिंग रिएक्टेंट कौन है, उसके लिए क्या आपको स्टोइकियोमेट्रिक से डिवाइड करना पड़ेगा। तो जब स्टोइकियोमेट्री से डिवाइड करेंगे तो ये वन, इसमें वन का डिवीजन करेंगे, इसमें टू का डिवीजन करेंगे, तो इसमें टू का डिवीजन करेंगे तो ये टू पॉइंट समथिंग आ जाएगा, जो कि तब भी इससे वन पॉइंट थ्री सिक्स से ग्रेटर ही रहेगा। इसके मतलब मिनिमम क्वांटिटी कौन सा है, ये है, तो मिनिमम क्वांटिटी ये है, तो लिमिटिंग रिएक्टेंट यहाँ पे ये वाले क्वेश्चन को हम यहाँ पे फिल कर देते हैं एफ ई एस। एक पार्ट तो क्वेश्चन का हमारा सॉल्व हो गया। अब नेक्स्ट पार्ट में फ्रेंड्स हमें percentage conversion of F E S चाहिए, ठीक है ना। तो इस स्टोइकियोमेट्री में आप देखिए, इसको हटा देते हैं, अब इसका कोई काम नहीं। अब देखिए क्वेश्चन में हमारा दिया था कि जो F E H two S है वो point four five kilo mole produce हो रहा है ना, तो यहाँ पे जो प्रोड्यूस्ड होगा, चलिए अब इसको यहाँ से देखते हैं, ये प्रोड्यूस होगा H two S point five, तो F E C L two कितना प्रोड्यूस होगा, वो भी पॉइंट फाइव किलो मोल, ठीक है। और इन सब में से one point three six minus point five mole यहाँ से कंज्यूम हो जाएगा, तो रिमेनिंग एफ ई एस इतना बचेगा। और एच सी एल कितना बचेगा, four point one zero nine five minus two, तो लिमिटिंग रिएक्टेंट इसके लिए हमें परसेंटेज कन्वर्जन बताना है, परसेंटेज कन्वर्जन या Degree of completion for the limiting reactant, दोनों एक ही बात है, ठीक है। तो फीड पे कितना था, feed minus outlet upon feed into hundred, यही तो कन्वर्जन का डेफिनेशन है। तो फीड पे था वन पॉइंट थ्री सिक्स और आउटलेट पे है one point three six minus point five by one point three six into hundred, तो ये आ जाएगा आपका thirty six point seven six percentage friends, ठीक है। तो ये भी बहुत ही आसान क्वेश्चन था, बस मोल में कन्वर्ट करके स्टोइकियोमेट्री का यूज करके इसको सॉल्व करने की ज़रूरत थी। अब ये थर्ड क्वेश्चन देखते हैं friends, heat of heat absorb for isothermal reaction, ये रिएक्शन हमें दी गई है। C four H ten gives C two H four and C two H six at two ninety eight kelvin one A T M pressure, ठीक है। तो हीट एब्जॉर्ब बताना है इसमें, तो बेसिकली हमें डेल्टा एच बताना है इस, इस रिएक्शन के लिए, ठीक है। स्टैंडर्ड हीट ऑफ कंबशन हमें यहाँ पे दिया गया है इन सब का, ठीक है फ्रेंड्स। तीनों जो कंपोनेंट हैं उनका स्टैंडर्ड हीट ऑफ कंबशन दिया गया है। तो ये सिंपल से फॉर्मूले पे सॉल्व, डेल्टा एच कंबशन, ठीक है, किसका, reactant minus summation delta delta H combustion product, ठीक है। तो ये बात हमेशा आप ध्यान में रखिए, जब हीट ऑफ फॉर्मेशन हो तो उसमें प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट होता है, और जब हीट ऑफ कंबशन हो तो रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट होता है। ये आपको याद रखना पड़ेगा, कहीं कंफ्यूज होके आप गलत ना कर दें। तो डेल्टा एच ही हमारा हीट एब्जॉर्ब्ड या हीट रिलीज्ड होता है। तो रिएक्टेंट के लिए सबसे पहले हम देखते हैं, तो रिएक्टेंट ये है, तो ये हो जाएगा minus two eight seven three point five minus product कौन सा है ये, minus minus one five one one point nine minus, और ये हमारा प्रोडक्ट ये one five six one point zero, सो ये डेल्टा एच हो गया 99.4, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये आपका हीट ऑफ कंबशन से सिंपल मेथड से आ गया। ये फॉर्मूला आप ज़रूर याद रखिए, इससे एक दो बार पूछा गया है ऑब्जेक्टिव में। अब ये क्वेश्चन फ्रेंड्स रहा था तो उसमें भी ये क्वेश्चन था, मैं सिमिलर क्वेश्चन ही सॉल्व कराया हूँ फ्रेंड्स, तो आप ना हो तो जाके उधर देख लीजिए, मैं इसको शॉर्ट में फिर भी बता देता हूँ, ठीक है। इसको ध्यान से पढ़िए पहले। ये कैल्सिनेशन का क्वेश्चन है friends. Limestone is mixed with coke is being burned in a kiln and average analysis of limestone is C A C O three eighty four point five percent, M G C O three eleven point five percent and rest inert. The coke contain seventy five percent of carbon and three percent moisture. तो सबसे पहले हम ये लिख लेते हैं, सबसे पहले हम रिएक्शन लिख लेते हैं, ठीक है, ताकि इसकी समझ बने। सी ए सी ओ थ्री जब हीट किया जाएगा तो कैल्शियम ऑक्साइड और सी ओ टू प्रोड्यूस करेगा। Similarly M G C O three M G oxide plus C O two produce करेगा। और जो कोक इसमें एंटर कर रहा है फ्रेंड्स कैल्सिनेशन प्रोसेस में, वो ऑक्सीजन से रिएक्ट करके कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म कर ले रहा है। तो ये तीन रिएक्शन हो जाती हैं। अब देखिए कोक भी प्योर नहीं है, इसमें 76% ओनली कार्बन है, बाकी 21% एस है और 3% मॉइस्चर है। The calcination of C A C O three is only 95% complete और M G C O three is 90%। Reaction का कंप्लीशन है वो 90% है। और ये जो कार्बन है ये कंप्लीटली बर्न्ड हो गया।
ये क्वेश्चन में दिया है। The coke is completely burn in the kiln is fed with 1 kg of coke per 5 kg of limestone. Calculate the weight percent of calcium oxide in the product leaving the kiln. तो सबसे जो पहली बात है वो आपको ये ध्यान में रखना है कि प्रोडक्ट में होगा क्या फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हम प्रोडक्ट लिख लेते हैं, प्रोडक्ट में क्या-क्या कंस्टिट्यूएंट्स होंगे वो हम देख लेते हैं। सबसे पहला जो है, ये जो दो रिएक्शन हो रही हैं उसमें अनरिएक्टेड जो सी ए सी ओ थ्री और एम जी सी ओ थ्री, ये जो अनरिएक्टेड बची हुई हैं वो होंगी। उसके बाद देखिए ये जो रिएक्शन से फॉर्म हुआ है calcium oxide and magnesium oxide, ये भी सॉलिड में रहेगा, ये दोनों सॉलिड में रहेगा और ये तो गैस में लीव कर जाएगा। अच्छा, उसके बाद देखिए जो ये लाइम स्टोन था उसमें 84% आपका सी ए सी ओ थ्री था और 11% एम जी सी ओ थ्री था और रेस्ट एनर्ट है। तो जो लाइम स्टोन के साथ एनर्ट है आई, वो प्रेजेंट रहेगा इस सॉलिड में। उसके अलावा देखिए जो कोक है, कोक में 21% एस था, तो वो भी एस भी इस सॉलिड मिक्सचर में प्रेजेंट रहेगा और उसके अलावा उस कोक में प्रोडक्ट्स हमारे रहेंगे किसमें, जो किल्न से बाहर सॉलिड लीव करेगा। तो चलिए एक एक का कंटेंट हम देख लेते हैं कि कितना कितना प्रेजेंट रहेगा। तो सबसे पहले हम बेसिस ले लेंगे। बेसिस, बेसिस लिया हमने 5 के जी लाइम स्टोन। तो 5 के जी लाइम स्टोन लिया तो 1 के जी कोक हमें फीड किया, ठीक है। तो 1 के जी कोक में देखिए यहाँ पे 21% एस था ना, तो जो एस होगा वो प्रेजेंट रहेगा उसमें सॉलिड में, तो यहाँ पे जो एस हो जाएगा वो 0.21 के जी सिंपली यहाँ पे ये आ गया, ठीक है। अच्छा, 5 के जी आपने लिया था तो 5 के जी का देखिए 84.5% एम जी सी ओ थ्री है, मतलब 5 इंटू point eight four five नहीं, सी ए सी ओ थ्री आपका eighty four point five percent है, तो सी ए सी ओ थ्री आपका हो गया five into point eight four five और five into eleven point five, ये आ गया एम जी सी ओ थ्री। तो ये कितना हो जाएगा, फोर पॉइंट टू टू, तो एम जी सी ओ थ्री कितना हो जाएगा friend, five into eleven point five. So ये मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, पॉइंट फाइव सेवन फाइव, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पे क्या कहता है कि कन्वर्जन इसका सी ए सी ओ थ्री का, तो इसका मतलब फाइव परसेंट, फाइव परसेंट रिमेन में बचेगा ना, तो सी ए सी ओ थ्री हो जाएगा one minus point zero five into इधर आ गया forty two point, four point two two five. Similarly M G C O three का कितना है, एम जी सी ओ थ्री का कितना है, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया, point one one eight one one five है ना, मैं इलेवन पॉइंट फाइव लिख दिया था, इसको पॉइंट वन वन फाइव, ये क्वांटिटी सही आई है क्योंकि मैं पहले से ही कैलकुलेट करके रखा हूँ, ठीक है। तो ये आ गया one minus point one into M G C O three का नाइन्टी परसेंट कन्वर्जन है ना, तो जो रिमेन में बचेगा कितना, टेन परसेंट बचेगा ना, सॉरी वन माइनस नाइन्टी फाइव रहेगा इधर, पॉइंट नाइन फाइव, और ये रहेगा one minus point nine into point five seven five. तो हमारा सी ए सी ओ थ्री भी आ गया, एम जी सी ओ थ्री भी आ गया, और एनर्ट जो प्रेजेंट रहेगा वो कितना रहेगा, देखिए यहाँ पे टोटल फाइव था ना, टोटल फाइव के जी लाइम स्टोन है और सी ए सी ओ थ्री इतना है और एम जी सी ओ थ्री इतना है, तो एनर्ट कितना हो जाएगा, five minus four point two two five minus zero point five seven five.
अब ये हमें फाइंड आउट करना है कैल्शियम ऑक्साइड और मैग्नीशियम ऑक्साइड। इसको फाइंड करने के लिए फ्रेंड्स आपको नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट करने पड़ेंगे सबसे पहले, ठीक है, क्योंकि अब स्टोइकियोमेट्री से हमें डील करना है। तो अब आपको मोल्स निकालने पड़ेंगे। देखिए यहीं से हम देख लेते हैं, जो ये सी एस सी ओ थ्री है ना फ्रेंड्स, ये इतना के जी है, तो मोल्स कितना होगा, इसको हंड्रेड से डिवाइड कर दीजिए, क्योंकि कैल्शियम कार्बोनेट का मॉलिक्यूलर वेट हंड्रेड होता है, four point two two five by hundred, so ये हो जाएगा zero point zero four two two five, ठीक है, और ये है पॉइंट फाइव सेवन फाइव, ये मोल्स में आ जाएगा बाई M G C O three का मॉलिक्यूलर वेट है एट्टी फोर, तो ये आ जाएगा zero point zero zero six one six zero seven mole, moles आ गया। अब नाइन्टी फाइव का परसेंट कन्वर्जन है इस सी एस सी ओ थ्री का, इस रिएक्शन का नाइन्टी फाइव परसेंट कन्वर्जन है, तो जो सी ए कैल्शियम ऑक्साइड देखिए one mole C S C O three से one mole calcium oxide form होगा, तो कैल्शियम ऑक्साइड फॉर्म कितना हो जाएगा, one into point nine five into ये जो number of moles of calcium carbonate है वो कितना है, zero point zero four two two five. ये क्या आ गया, नंबर ऑफ मोल्स आ गया। अब इसमें हमें किसका मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, कैल्शियम ऑक्साइड के मॉलिक्यूलर वेट से, है ना। तो कैल्शियम ऑक्साइड का मॉलिक्यूलर वेट होता है फिफ्टी सिक्स। तो अब ये जाके फ्रेंड्स कैल्शियम ऑक्साइड केजी में हमारा आ गया। सिमिलरली मैग्नीशियम ऑक्साइड, इसका नाइन्टी परसेंट कन्वर्जन है, तो point nine into number of moles कितना है यहाँ पे मैग्नीशियम कार्बोनेट का, ये zero point zero zero six one six zero seven, और मैग्नीशियम ऑक्साइड का मॉलिक्यूलर वेट कितना है, फोर्टी। तो देखिए काफ़ी डिटेल्ड क्वेश्चन था फ्रेंड, इसको पूरा आपको करने के लिए काफ़ी पेशेंस का ज़रूरत है, ठीक है ना, पेशेंस और समझ की भी ज़रूरत है। और इतना डिटेल वाला क्वेश्चन आज के डेट में तो नहीं पूछेगा, क्योंकि ये, अ, अगर आप बहुत स्पीड में भी करेंगे तो इस क्वेश्चन को फिफ्टीन मिनट से पहले सॉल्व नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा डिफरेंस, सटल डिफरेंसेस और नुआंसेस को आपको देखते हुए इसको सॉल्व करना है। एक एक चीज़ देखिए, moisture, ash, inert, percentage conversion, फिर कंपोजिशन कभी मोल में कभी केजी में, उसके बाद देखिए कोक, कोक का कन्वर्जन, फिर इतनी सारी चीज़ें देखते हुए फाइनली जो प्रोडक्ट बन रहा है उसका कंपोजिशन निकाल पाना ये बहुत ही टीडियस मुझे तो लगता है कैल्सिनेशन वाला प्रोसेस। इसीलिए आजकल ये गेट में तो पूछा नहीं जाता, ये पहले ये ट्रेंड था कि इस तरीके का सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है जिसमें कि स्टेप मार्किंग होती है। आज की डेट में अगर ये क्वेश्चन पूछते तो इसमें पहली बात तो आपका टाइम लॉस होगा और कहीं भी थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया जैसे ये सब कैलकुलेशन में तो फाइनल आप रीच भी नहीं कर पाते। तो चलिए जो भी हो, हमें तो क्वेश्चन को समझने से ज़्यादा मतलब रखना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे कैल्शियम ऑक्साइड का परसेंटेज निकालना है, तो ये जो अमाउंट हमें दिया गया है इसमें इस अमाउंट के बेसिस पे हमने जब कैलकुलेट किया तो ये आया seventy one point three nine five five percent, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the following data of heat of combustion at twenty five are given. Compound है और हीट ऑफ कंबशन दिया है, नॉर्मल हेप्टेन का दिया है और एथिल एल्कोहल का हीट ऑफ कंबशन दिया है। Heat of formation of C O two H two O is given और C O two H two O का हीट ऑफ फॉर्मेशन भी दिया गया है। Heat of formation of gaseous n heptane ये हमें फाइंड करना है। तो जो हेप्टेन है उसका हम कंबशन रिएक्शन लिखेंगे, तो C six H sixteen plus eleven O two gives seven C O two plus eight H two O, ठीक है। और देखिए हेप्टेन का यहाँ पे डेल्टा एच दिया है, तो इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एच कितना हो जाएगा, minus four eight five zero. अब देखिए डेल्टा एच कितना के बराबर हो जाएगा, summation delta H formation of product minus delta H formation reactant. तो ये हमारा delta H minus four eight five zero equals to जो प्रोडक्ट के हीट ऑफ फॉर्मेशन है उसका समेशन करना है, ठीक है ना। तो समेशन हम जब भी करेंगे तो ये स्टोइकियोमेट्री को भी हमें साथ में कंसीडर करके ही रखना पड़ता है, क्योंकि हमेशा जो भी ये, अ, इंथैल्पी चेंज है वो पर मोल के बेसिस पे होता है। तो चलिए सी ओ टू का कितना हो जाएगा, seven into minus three eighty plus eight minus two eighty, ठीक है, ये हो गया प्रोडक्ट। और रिएक्टेंट क्या है, हेप्टेन और ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन का हीट ऑफ फॉर्मेशन क्योंकि ये प्योर फॉर्म है तो ये जीरो हो जाएगा, डेल्टा एच एफ हेप्टेन, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे सारी क्वांटिटी हमें पता चल गई हैं। तो डेल्टा एच फॉर्मेशन हेप्टेन आ गया आपका फिफ्टी किलो जूल पर मोल। तो फर्स्ट पार्ट इसका सॉल्व हो गया। Second part, heat of formation of gaseous ethyl alcohol. तो इसके लिए फ्रेंड्स एथिल अल्कोहल का कंबशन रिएक्शन लिखना पड़ेगा। C two H five O H plus O two three O two gives two C O two plus three H two O, ठीक है, और डेल्टा एच हो जाएगा minus one four one zero. तो सेम क्वेश्चन है, जैसे ये हेप्टेन के लिए था वैसे इसके लिए था। सी ओ टू और एच टू ओ का हीट ऑफ फॉर्मेशन दिया है, इसका हीट फॉर्मेशन जीरो है क्योंकि प्योर फॉर्म में, तो इसका हीट ऑफ फॉर्मेशन निकल के आ जाएगा। आप कैलकुलेट करिए, इसका आंसर है one ninety kilo joule पर के जी फ्रेंड्स, ठीक है। Pure propane is burnt with excess air to give following analysis of combustion, ठीक है। The product in volume percent, ये प्रोडक्ट का वॉल्यूम परसेंट हमें दिया गया है। तो देखिए इस रिएक्शन में सी ओ टू और कार्बन मोनोऑक्साइड दोनों प्रेजेंट है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इसका मतलब जब भी ऐसा हो तो आप जान लीजिए कि साइड रिएक्शन ज़रूर हो रही है। तो रिएक्शन हम लिखते हैं प्रोपेन का C three H eight plus five O two gives three C O two plus four H two O. पहली रिएक्शन ये हो गई। और दूसरी साइड रिएक्शन जो है C three H eight plus O two, ये कार्बन मोनोऑक्साइड प्रोड्यूस करेगा friends. Seven by two O two gives three C O plus four H two O, ठीक है ना। अब आप बेसिस ले लीजिए, बेसिस हंड्रेड मोल फ्लू गैसेस, ठीक है, हंड्रेड मोल फ्लू गैसेस लिया। तो ये जितना परसेंटेज में दिया गया है, वॉल्यूम परसेंट दिया गया है, तो वॉल्यूम परसेंट ही क्या होता है आइडियल गैस के केस में, मोल परसेंट होता है। तो नंबर ऑफ मोल्स आउटलेट पे हमारे ये जो भी परसेंट है, जैसे फाइव परसेंट है तो five mole, three point five percent है तो थ्री पॉइंट फाइव मोल, सब हमें पता चल गया। तो देखिए सी ओ टू यहाँ पे फ्रेंड्स फाइव मोल है और ये थ्री पॉइंट फाइव मोल है, एक चीज़ हमें ये पता चल गई। और प्रोपेन इसमें कहीं पे भी देखिए प्रोडक्ट में है नहीं, इसका मतलब प्रोपेन हंड्रेड परसेंट कंज्यूम हुआ है ना। तो इस रिएक्शन में प्रोपेन कंज्यूम कितना होगा, फाइव मोल, और इस रिएक्शन में प्रोपेन कितना कंज्यूम होगा, थ्री पॉइंट फाइव मोल। तभी तो ये थ्री पॉइंट फाइव मोल फॉर्म किया है, फाइव मोल कंज्यूम होके फाइव मोल फॉर्म हुआ है, थ्री पॉइंट फाइव कंज्यूम होके थ्री पॉइंट फाइव फॉर्म हुआ है, सिंपल। नहीं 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 सॉरी, एक मिस्टेक कर दिया मैंने। देखिए यहाँ पे थ्री है स्टोइकियोमेट्री। अच्छा, इसी तरीके से मिस्टेक होता है फ्रेंड्स, ठीक है, क्योंकि बार बार हम मीथेन वाला रिएक्शन लिख रहे थे, इस बार जो रिएक्शन है प्रोपेन का है, तो मीथेन वाले में हमेशा इक्वल रहता है, प्रोपेन वाले में आपको सजग रहना पड़ेगा। तो इसी तरीके से गेट में मिस्टेक हो जाता है। तो ये फाइव बाई थ्री मोल लगेगा इसका, और इसमें Three point five by three mole लगेगा। देखिए तभी तो इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करने पे ये फाइव हो जाएगा और इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री पॉइंट फाइव होगा। क्यों? क्योंकि वन मोल प्रोपेन से थ्री मोल कार्बन डाइऑक्साइड या थ्री मोल कार्बन मोनोऑक्साइड फॉर्म होता है। तो C three H eight consumed is equal to five plus three point five by three, तो ये हमारा आ गया टू पॉइंट एट थ्री। ठीक है, इसका मतलब देखिए अब वही मैं बात बोला था कि जो प्रोपेन है फ्रेंड्स ये प्रोडक्ट गैसेज में नहीं है, इसका मतलब हंड्रेड परसेंट कंज्यूम हो गया है। तो ये फीड पे प्रोपेन कितना था, propane C three H eight at feed is equal to similar जितना कंज्यूम हुआ है टू पॉइंट एट थ्री। ठीक है, ये हमें आ गया। अब क्या पूछा है, परसेंटेज एक्सेस एयर यूज्ड पूछा है ना। चलिए अब सबसे पहले इसमें हम ऑक्सीजन रिक्वायर्ड देख लेते हैं कितना है ऑक्सीजन रिक्वायर्ड। तो यहाँ पे देखिए जो कंप्लीट कंबशन वाली रिएक्शन है ना फ्रेंड्स, वो ये वाली रिएक्शन है, मैंने बताया था जिसमें भी सी ओ टू फॉर्म होता है वही कंप्लीट कंबशन वाली रिएक्शन होती है। तो इस रिएक्शन के हिसाब से हमें ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट पता चलेगा। तो वन मोल के लिए फाइव मोल ऑक्सीजन चाहिए, तो टू पॉइंट एट थ्री मोल के लिए हमें कितना ऑक्सीजन रिक्वायर्ड चाहिए, two point eight three into five. तो ऑक्सीजन रिक्वायर्ड आ गया इधर फोर्टीन पॉइंट वन फाइव। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए यहाँ पे जो एन टू है फ्लू गैसेज में, ये N two supplied, supplied N two ये हो जाएगा सेवेंटी थ्री पॉइंट वन। तो ऑक्सीजन सप्लाइड कितना हो जाएगा, 73.1 बाई 0.79, ये क्या हो जाएगा, ये एयर सप्लाइड हो जाएगा। और जब इसमें 0.21 का मल्टीप्लाई करेंगे फ्रेंड्स तो ये ऑक्सीजन सप्लाइड हो जाएगा। तो ये आ गया 19.431, ठीक है। अब देखिए परसेंटेज एक्सेस ओ टू ये निकालना है, तो सप्लाइड 19.431 और रिक्वायर्ड है हमारा, देखिए यहाँ पे निकाला था 14.15 बाई 14.15 इंटू हंड्रेड। सो ये आपका आ गया 37.32% एक्सेस ऑक्सीजन फीड किया गया। और क्वेश्चन में हमारा पूछ रहा था कि परसेंटेज एक्सेस एयर यूज्ड बताइए, तो ये तो मैं बार-बार आपको बता ही रहा हूँ कि परसेंटेज एक्सेस एयर और परसेंटेज एक्सेस ऑक्सीजन एक ही क्वांटिटी आता है फ्रेंड्स, ठीक है। ये लास्ट क्वेश्चन है इस लेक्चर का फ्रेंड्स, और इसके साथ ही जितना भी हमारा गेट में Process calculation में क्वेश्चन पूछा गया है उन सारे का सॉल्यूशन मैंने दे दिया है। अब आप इसको आ, आ, सबसे पहले प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए। जो भी, जिस भी बुक से आपको क्वेश्चन मिले, आप अगर इस पूरे हमारे कंसेप्ट के लेक्चर को और पूरा जो गेट का सॉल्यूशन पूरा कवर किए होंगे तो आप देखेंगे कि किसी भी बुक का क्वेश्चन या किसी भी टेस्ट सीरीज का क्वेश्चन आप बहुत ही आसानी से सॉल्व कर लेंगे, जो कि गेट के पैटर्न पे अगर दिया होगा तो। तो चलिए ये क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। For reaction A to B the process flow diagram is shown in figure 1। ये फिगर 1 है, इसमें दिया गया। The fresh feed of A contains 0.5% impurity, तो यहाँ पे 0.5% इम्प्योरिटी प्रेजेंट है फ्रेंड्स, ठीक है। By volume 60% conversion पर, पर पास, इस रिएक्टर का कन्वर्जन 60% है of A is obtain. The concentration of inert going to reactor after mixing with recycle must be held 2% volume. अच्छा, ये जो रिसाइकल स्ट्रीम आ रही है इस फीड के साथ जब इसको मिक्स किया गया तो इस मिक्स्ड स्ट्रीम का जो इनर्ट का कंपोजिशन है वो यहाँ पे टू परसेंट है। अच्छा, वॉल्यूम परसेंट है तो हमेशा वो मोल परसेंट के बराबर हो जाएगा। All stream are ideal gas, देखिए यहाँ पे दिया है all streams are ideal gas and process is at steady state, ठीक है। How many moles need to be recycled per mole of total feed to the reactor, ठीक है। और यहाँ पे देखिए सेपरेटर है और प्योर बी को सेपरेट कर लिया गया है। तो इस स्ट्रीम में हमारा ए और इनर्ट आ रहा है, ए और इनर्ट, और यहाँ से भी ए और इनर्ट आ रहा है, यहाँ पे ए और इनर्ट मिक्स हो रहा है, और उसके बाद यहाँ पे ए इनर्ट और बी इस स्ट्रीम में होगा, और फिर इस सेपरेटर से बी को सेपरेट कर लेंगे और इस स्ट्रीम में रिमेनिंग ए आई रहेगा, और इधर से कुछ परसेंटेज पर्ज भी किया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। तो इस बार जो बेसिस माना है फ्रेंड्स वो अपने हम नीड के अकॉर्डिंग, देखिए यहाँ पे हम बेसिस ले लेंगे hundred mole react feed to the reactor, ठीक है। तो यहाँ पे जो रिएक्टर में फीड है वो हंड्रेड मोल हमने लिया है इधर। तो आप बताएँ इधर ए कितना हो जाएगा, नाइन्टी एट परसेंट है ना इस स्ट्रीम में, और टू परसेंट इनर्ट है, तो टू यहाँ पे इनर्ट हो जाएगा, ठीक है, सिंपल है। उसके बाद देखिए सिक्सटी परसेंट कन्वर्जन है इस रिएक्शन का, तो नाइन्टी एट का फोर्टी परसेंट यहाँ पे बचेगा, तो नाइन्टी एट इंटू पॉइंट फोर यहाँ पे ए रिमेन्स में बचेगा आफ्टर दिस रिएक्टर, और बी कितना होगा ninety eight into point six friends, ठीक है ना। और जो भी इनर्ट रिएक्टर में इनलेट पे रहेगा वो रिएक्टर से आउटलेट पे आ जाएगा इनर्ट आई, ठीक है। तो रिएक्टर पे तो हमने देख लिया। अब ये जो भी बी है फ्रेंड्स ये सेपरेट हो जाएगा, तो बी यहाँ पे ninety eight into point six इधर आ गया इस स्ट्रीम में, प्रोडक्ट स्ट्रीम में, और यहाँ पे इनर्ट ए हम लिखते हैं, ए और इनर्ट, तो ये जो 98 पॉइंट इंटू पॉइंट फोर है और यही सिमिलर ए यहाँ पे भी प्रेजेंट रहेगा 39.2। जब पॉइंट फोर का 98 से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये 39.2 आ जाएगा। और इनर्ट यहाँ पे 2 है तो यहाँ पे भी इनर्ट 2 रहेगा, सिंपल है। अच्छा, अब इसका कुछ पार्ट हम क्या कर दिए हैं, पर्ज कर दिए हैं इधर, ठीक है ना। अब देखिए एक बात ध्यान से आप देखेंगे तो इस स्ट्रीम में, इस स्ट्रीम में और इस स्ट्रीम में जो इनर्ट का कंपोजिशन होगा फ्रेंड्स वो सिमिलर होगा। क्यों? क्योंकि सिंपली तीनों स्ट्रीम को हम डिवाइड किए हुए हैं ना। तो चलिए यहाँ पे हम परसेंटेज इनर्ट इन पर्ज निकाल लेते हैं। तो जो पर्ज में कंपोजिशन होगा वही कंपोजिशन इस स्ट्रीम में भी होगा, इस स्ट्रीम में। तो ये हो जाएगा two by two plus thirty nine point two into hundred, तो ये हो जाएगा four point eight five four percent inert हो जाएगा। तो इस स्ट्रीम में जो इनर्ट है वो हो जाएगा four point eight five four percentage, ठीक है फ्रेंड्स। और ये जो रिसाइकल स्ट्रीम है इधर, इसमें भी इनर्ट हो जाएगा four point eight five four percent. अब यहाँ पे हम फ्रेंड्स मटेरियल बैलेंस करेंगे। Material balance of inert at mixing of recycle and feed, ठीक है। तो सबसे पहले ओवरऑल बैलेंस करेंगे तो फीड जो है, ये फीड जो भी यहाँ पे फीड आ रहा है फ्रेंड्स, और रिसाइकल प्लस रिसाइकल ये कितने के बराबर है, हंड्रेड, क्योंकि हमने जो मिक्स्ड स्ट्रीम लिया था वो हंड्रेड मोल लिया था। उसके बाद इनर्ट का बैलेंस करेंगे तो इनर्ट का बैलेंस देखिए पॉइंट फाइव एफ, फीड में कितना है, पॉइंट फाइव परसेंट इनर्ट है, और प्लस रिसाइकल में कितना परसेंट है, ये यहाँ पे देखिए four point eight, four point eight five four R. और इस मिक्स्ड स्ट्रीम में कितना है, मिक्स्ड स्ट्रीम में टू परसेंट है, तो टू इंटू हंड्रेड। अब देखिए यहाँ पे दो टू इक्वेशन टू अननोन वाली कंडीशन आ गई, तो इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो फीड हमारा आ गया इधर sixty five point five four और रिसाइकल हमारा आ गया thirty four point four five, ठीक है। और क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया था फ्रेंड्स, आर बाई एफ, तो ये हो जाएगा sixty thirty five point four five by sixty five point five four. So finally आ गया point three four four five R by F. तो ये हमारा सॉल्यूशन था। तो चलिए फ्रेंड्स, Process calculation का गेट का कोर्स यहीं पे हमारा फिनिश होता है। आपको कोई डाउट हो तो आपस में डिस्कस करिए या कमेंट बॉक्स में भी आप लिख सकते हैं। अगर हमसे पॉसिबल होगा तो हम ज़रूर उस प्रॉब्लम को सॉल्व करें। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं Ranjan e institute at the rate Gmail dot com पे। और आप रिव्यू ज़रूर दें कि ये कोर्स कैसा चल रहा है, आपके लिए हेल्पफुल हो रहा है कि नहीं। अगर आप रिव्यू देंगे तभी हम इसमें अपने कोर्स में मॉडिफिकेशन करेंगे और उसी के अकॉर्डिंग आपको यूज़र फ्रेंडली कोर्स बनाने की कोशिश करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। और अगर कोई मिस्टेक्स होता है अगर टीचिंग्स स्किल्स में या फिर सपोज करिए कि प्रेजेंटेशन में या फिर इवन किसी क्वेश्चन में ही अगर मिस्टेक हो जाता है मान लीजिए, तो उसको भी आप कमेंट कर दीजिए, दिया करिए, क्योंकि आ, हम उसको आ, फिर से सुधारने की कोशिश करेंगे। और जो पीडीएफ हम दे रहे हैं, पीडीएफ में भी हम अगर आप कोई मिस्टेक हो तो उसको हमें मेल करिए या हमारी वेबसाइट पे फीडबैक दीजिए या फिर आप यूट्यूब पे भी कमेंट करिए, तो हम उस पर्टिकुलर पीडीएफ में अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो हम उसको करेक्ट ज़रूर करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में फ्रेंड्स। नेक्स्ट कोर्स हमारा रहेगा ये chemical engineering थर्मोडायनेमिक्स का, तो हम उसको जल्दी से ही प्रिपेयर करना शुरू करेंगे और जैसे ही वो कोर्स हमारा।